एक मुखाकृति वाला आदमी भारतीय सेना पर हमला करता है और एक पैकेज चुरा लेता है, जिसमें भारत का भविष्य है और उसी के साथ और तबाही की चेतावनी भी देता है। कर्नल आदिल शेखर आज़ाद को यह मान्य होता है कि यह दुश्मन एक मनोविज्ञानी है और उसे रोकने के लिए उसे अपने मनोविज्ञानी अफसरों फिरोज बड़े मियाँ और राकेश छोटे मियाँ को बुलाना चाहिए। आज़ाद अपने अफसर कैप्टन मीशा को दो अफसरों का पता लगाने के लिए बताते हैं, जो कुछ साल पहले कोर्ट मार्शल हुए थे। रॉकी अपने मिशन में शामिल होने की इच्छा दिखाता है, लेकिन फ्रेडी अपनी पिछली अपमान के कारण इसे ठुकरा देता है। जैसे ही पैकेज को यूनाइटेड किंगडम में ट्रेस किया जाता है, मीशा, रॉकी और आज़ाद यूके के देश में यात्रा करते हैं, जिसमें यूके के डॉक्टर पैम की मदद ली जाती है और पैकेज वाटरलू स्टेशन के नीचे एक खजाने में छिपा है। आज़ाद मुखाकृति वाले आदमियों द्वारा कैद किया जाता है, लेकिन रॉकी, मीशा और पैम खजाने के पास होते हैं, जब वे उन मुखाकृति वाले लोगों के गिरफ्त में फंस जाते हैं। फ्रेडी उन्हें बचाने के लिए आता है, जहां रॉकी को महसूस होता है कि वर्षों से वह आज़ाद के लिए एक अंडरकवर अफसर के रूप में काम कर रहा था। वे सभी वहां मिलने वाले चीज़ के बारे में हैरान हो जाते हैं, जहां फ्रेडी उन्हें पैकेज केवल एक कारण था, लेकिन यह मुखाकृति वाले लोगों द्वारा फ्रेडी और रॉकी को यूके के लिए एक उद्देश्य के लिए फंसाने का पूरा षड्यंत्र था।